इस वीडियो के शुरुआत में मैं कुछ लोगों को आ, पकड़ के जवाब देना चाहता हूँ, स्पेसिफिकली पॉइंट आउट करके, जिन लोगों ने कमेंट किया है। स्क्रीनशॉट आप देख लीजिए, नाम नहीं लूँगा, स्क्रीनशॉट में नाम आ जाएगा, ठीक है, और कमेंट भी आ जाएगा, आप पढ़ सकते हैं। लिखा disrespecting our prophet is death, ठीक है, India is already for second partition, ये यहीं के हैं लग रहा है। अच्छा, दूसरे का दिखाता हूँ। ये कहता है तुम्हारे हिंदुस्तान को मिटा देंगे, खुदा के नाम पे मिटा देंगे, मरने का डर नहीं, तुम्हें मिटा देंगे, अल्लाह अकबर। अच्छा, यही नारे इस दंगे में भी लगे थे जो बेंगलुरु में हुआ था। भाई तुम्हें जिहाद का मतलब नहीं पता, चूती है। एक कह रहा है तू फ़ोन नंबर दे, आ, फिर तेरा नंबर लगाता हूँ। अच्छा, हम्म। ये वो लोग हैं जो क्या क्या जस्टिफाई करते हैं पता है? दंगा, जिहाद, आतंकवाद, किलिंग, जो भी ये सब जो हुआ अभी बेंगलुरु में, जो दिल्ली में हुआ, जो कश्मीर में होता है, ये वही लोग हैं। ये लोग सर्टिफिकेट लेके आते हैं। ये वो सर्टिफिकेट्स हैं जो आप प्रूफ के साथ देख सकते हैं कि हाँ ये वो लोग हैं। ये वो कुछ देखो क्या होता है ना कि आपके बीच में वो लोग भी होते हैं जो इन सबको जस्टिफाई करते हैं, नहीं सब ऐसे नहीं होते, नहीं कुछ बाहर से आते हैं जो लोगों के बीच घुल मिल जाते हैं, किसी पाकिस्तान से इधर उधर की कंट्री से, और यहाँ वालों की इमेज ख़राब करते हैं, इस्लाम का नाम बदनाम करते हैं। फिर ऐसे लोग बाहर आते हैं जो जिसका मैंने कमेंट दिखाया, वो ये कहते हैं नहीं नहीं हम ऐसे ही हैं, यहीं के हैं, हमारी यही शकल है, हमारी यही औकात है, हमारा यही कैरेक्टर है और हमको मदरसे से यही तालीम मिली है। मतलब आप धमकी समझ रहे हैं, एकदम थर्ड ग्रेड की। और जो वहाँ हुआ उसके बारे में तो आप आगे बात करेंगे, पूरा वीडियो देखिएगा। ये मैं अलग से ऐड कर रहा हूँ कि मैंने अभी भी कमेंट देखा, ये वाला हिस्सा जो आपको पहला हिस्सा देखने को मिल रहा है। खैर, इनके इन सारे आ, कमेंट्स का जवाब जनता दे देगी। मैं सबको जवाब देता फिरूंगा तो बहुत लंबी चौड़ी बातें हो जाएंगी। फिर देखो क्या होता है ना, अगर आप किसी जाहिल को, जनता को भी यही कहूँगा कि जवाब ना ही दे तो अच्छा है, किसी जाहिल को अगर आप जवाब देते हैं, किसी गधे को, किसी बेवकूफ़ को, तो वो आपको उस हद तक, अपने लेवल तक गिरा के ले आता है कि मैं जाहिल हूँ भाई, तुम उतनी ऊंचाई से बैठ के क्या जवाब दे रहे हो, मेरे लेवल में आओ, जाहिलियत दिखाओ, फिर बात करो, समझ रहे? तो देख लीजिएगा, आप लोग भी बहुत इन्वॉल्व मत होइएगा इन लोगों के बीच में, लेकिन फिर भी किसी को कुछ रिप्लाई देना हो तो सबके लिए दरवाजे खुले हैं। जो इन लोगों को प्यारे प्यारे शब्दों से नवाज सकता है कर ले। वीडियो में बने रहिएगा, जो चीज़ें जो मैंने थंबनेल में लिखी हैं वो चीज़ें हैं, देखिए।
हिंदू भाइयों, शेर बनो, जवाब दो, ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
अब आते हैं मुद्दे पे। क्या किसी ने, क्योंकि मैंने आपको जो पिछला वीडियो दिखाया उसमें मैंने एक चीज़ मेंशन की थी, आर्टिकल का एक हिस्सा इसमें भी कर दूंगा, प्री प्लान लिखा था और मुझे उसके बाद खनका कि इस पर तो ढंग से बात करनी चाहिए, और मुझे वो पोस्ट भी मिला जो मुझे उस वक्त नहीं मिला था, मुझे अब मिला, आ, और उसके बारे में भी बात करूँगा, पोस्ट भी मैं दिखाऊंगा। जो प्री प्लान वाली चीज़ थी खटकी इसलिए मुझे कि आ, क्या कांग्रेस ने उस ग्रुप के साथ मिलके sdpi से या फिर जो जो लोग पकड़े गए आ, उनसे मिलके क्या नहीं करवाया? क्योंकि जो दंगाई आए थे उन्होंने कांग्रेस के एमएलए के घर के आगे तोड़फोड़ बहुत ना के बराबर की। असली उन्होंने police स्टेशन को फूका, police स्टेशन के अंदर जाके लड़ाई की, आ, police की गाड़ियाँ ज़्यादा तबाह हुई, तीस के आसपास, तीस चालीस के आसपास कॉप्स इंजर्ड हुए। उसमें डीएसपी और एसपी लेवल के कॉप्स जो बात करने जो सीनियर ऑफिसर जाते हैं वो दो तीन लोग इंजर्ड हुए। मतलब आदमी बात करने आ रहा है, आप उससे लड़ रहे हो, एक सीनियर ऑफिसर से लड़ रहे हो, तो कहाँ से ये शांति प्रिय? कुछ नहीं था ये शांति प्रिय, छोड़ो, ये दंगा था साफ साफ। दूसरी चीज़, अब जो प्लानिंग थी मैं बताता हूँ, कुछ हद तक मुझे समझ में आई, आप अग्री करते हैं तो कमेंट करिएगा और शेयर जरूर करिएगा। प्लानिंग ये थी, जहाँ तक मुझे लगता है कि पहले तो ये राइट होगा और राइट का रीज़न ये दे देंगे कि हम इस पोस्ट से नाराज़ थे तो हमने दंगा कर दिया, ठीक है। उसके बाद एक गुट जाएगा police स्टेशन, वो ये कहेगा कि ये ये हरकत हुई है, आप केस दर्ज करिए, केस दर्ज हो गया, अरेस्ट करिए, अगला अरेस्ट हो गया, ठीक है। तो एक गुट दंगा कर रहा था, एक गुट अरेस्ट करवा रहा था, और दूसरा गुट वो जानता है कि जब वो वो हरकत करेगा तो उसके जो पसंदीदा चहीते मीडिया वाले हैं वो उस चीज़ को सब इतना ज़्यादा उछाल देंगे कि दंगा और जो police वाले इंजर्ड हैं वो कवर हो जाएगा। और वही हो रहा है एग्जैक्टली। लॉजिकल इंडियन ले लीजिए, द प्रिंट वाले ले लीजिए, द वायर ले लीजिए, ये लोग लगे हुए हैं। शशि थरूर को ले लीजिए, मैं सबका प्रूफ दिखाता जा रहा हूँ। तो जो तीसरा ग्रुप था जिसने एजेंडा सेट करने की कोशिश की, एक सॉफ्ट कि देखो इस दंगे के माहौल में मुसलमानों ने चेन बनाई है, ह्यूमन चेन बनाई है ताकि मंदिर को कोई नुकसान ना पहुंचा सके। मंदिर को किससे बचा रहे थे? मंदिर को किससे डर था वहां पे? दंगे कौन कर रहा था? मुसलमान ही कर रहे थे ना। तो तुमने क्या मुसलमानों से मंदिर को बचाया? मंदिर को वो क्यों तोड़ेंगे? क्यों तोड़ने आए थे? वो मंदिर तो तोड़ने आए नहीं थे। वो जिस विधायक के भांजे से या जो भी रिलेटिव था उससे नाराज़ थे, तो उसके घर को तोड़ना फोड़ना या उसके आसपास प्रदर्शन या जो भी जो उनकी मेंटालिटी थी जो करने आए थे, विधायक तक सीमित रहना चाहिए था।
तो और ये वही लोग हैं ना, ये वही लोग हैं ना जो विक्टिम कार्ड तब खेलते हैं और कॉन्स्टिट्यूशन की किताब लेके खड़े हो जाते हैं और बाबा साहब को कोट करते हैं कि ये संविधान खतरे में है, हमारा रहना खतरे में है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन खतरे में है, स्पीच खतरे में है। मतलब हम संविधान की धारा के एक एक स्टेप बाय स्टेप हिसाब से चलते हैं, लेकिन हम प्रताड़ित किए जाते हैं, यही कहते हो ना। तो इस जो भी पोस्ट हुआ उस पोस्ट की भी सच्चाई बताऊंगा। उस पोस्ट के हिसाब से तो तुम्हें सिर्फ police स्टेशन जाना चाहिए था और ज़्यादा ज़्यादा एमएलए के घर पे दो चार टंटे जो तुम जो तुम करना चाहते हो एमएलए के घर तक सीमित रखना चाहिए था। गलत वो भी है लेकिन एमएलए के घर तक रखना चाहिए था। शहर का वो हिस्सा जलाने की और police को परेशान छोड़ो, police को इंजर्ड करने की क्या जरूरत थी, पत्थर मार मार के या जैसे भी। ये तो कहीं से शांति दूतों वाला काम नहीं है, लेकिन खैर आप सो कॉल्ड शांति दूतों वाला ताज लेके घूमते हैं। अब आपको दिखा देता हूँ वो पोस्ट। अब आप सोचेंगे, पहले मैं बता दूँ कि पोस्ट, वो जो पोस्ट है वो होल एंड सोल पोस्ट नहीं था, वो किसी पोस्ट का रिप्लाई था। इसलिए मुझे और ये प्लान लग रहा है कि पहले किसी से वो पोस्ट करवाया जाता है, फिर यहाँ से रिप्लाई जाता है, फिर दंगे का कारण बन जाता है। और मुझे ऐसा क्यों लग रहा है आपको पता है? क्योंकि कांग्रेस वाले, कांग्रेस थॉट प्रोसेस का कोई भी व्यक्ति भारत के लिए इतना सेंसिटिव नहीं होता है, रियल में तो नहीं होता है कि उसको बुरा लग जाए। तो जो पोस्ट पहले दिखाया गया और जिसका रिप्लाई नवीन ने किया, जो भी रिलेटिव है CongressMLA का, जिसकी वजह से दंगा हुआ, तो जो पोस्ट था उसमें आप देख सकते हैं कि उसमें दिखाया जा रहा है कि भारत माता के साथ अभद्र व्यवहार करते हुए मोदी जी, ठीक, और जो भी वहाँ की Karnataka की भाषा में जो भी चीज़ें लिखी हुई हैं वो किसी ने ट्विटर पे ट्रांसलेट भी किया, आप वो भी देख लीजिए। आप, आप खुद वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं, मैं रिपीट नहीं करने वाला हूँ क्योंकि मैं पढ़ के भी बहुत शर्मिंदा हुआ कि ऐसे लोग हमारे समाज में रहते हैं और ऐसे लोगों को हम समाज में रहने देते हैं। चाहे ये प्री प्लान था तब भी बहुत अभद्र था, एक लिमिट होती है वो क्रॉस हो चुकी है। और अगर ये इंटेंशनली था कि किसी मुसलमान ने पहले भारत माता को इस तरीके से अब्यूज़ किया, प्रधानमंत्री को अब्यूज़ किया, फिर किसी कांग्रेस वाले के रिलेटिव के आत्मा जाग गई, उसको देखा नहीं गया तो उसने भी ये कह दिया कि prophet Muhammad ने फला फलाना नौ साल के बच्चे के साथ गलत किया, ये लिख दिया, ठीक, तो आपने एक्शन ले लिया। और हमारा पूरा वो जो सेक्शन है जो इन लोगों को ग्लोरीफाई करने में लगा रहता है, उनको बचाने में लगा हुआ है। बड़े बड़े लेफ्ट के पॉलिटिशियन, कांग्रेसी जितने भी हैं, ये सब लगे हुए हैं, और जो लायर वायर प्रिंट व्रिंट जो भी जितने भी हैं, ये सब लगे हुए हैं ये दिखाने में कि वो जो हुआ है वो तो भूल जाओ, ह्यूमन चेन बनी है उस पर ध्यान दो। मतलब muslim mob ने ये दंगा किया, उसमें मुस्लिम नहीं लिख के आ रहा है, लेकिन मुस्लिम लोगों ने ह्यूमन चेन बनाई, उसमें मुस्लिम लिख के आ रहा है। ये पाखंड देखिए, अब तो एक्सपोज करो यार इनको, अब तो इनके मुंह पे तमाचा मारो।
ये जो हरकत हुई है उस पर जितना हो सके इग्नोर किए बिना और पर्दा डाले बिना जितना हो सके स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाना चाहिए। जैसे योगी जी ने वसूली की थी, इनसे भी वसूली करनी चाहिए। जितने लोगों को जेल में डालना है जेल में डालिए। जितना हो सके स्ट्रिक्ट एक्शन लेके एक एग्जाम्पल सेट करिए कि दोबारा ऐसा ना हो। पहली चीज़, इन लोगों को आप वोट बैंक समझ के बचाने की कोशिश मत करिए, समझ रहे हैं? ये वो वायरस है जो एकदम सॉफ्टली, जैसे लोग कहते हैं ना, जो गुड़ से मर रहा है उसको जहर देने की क्या जरूरत है, ये वो गुड़ हैं, ये वो गुड़ देते हैं हमें और गुड़ से मार रहे हैं। ये हमें जहर नहीं देंगे ताकि हमें इनका असली चेहरा दिख जाए और कितना दिखे। कांग्रेस एमएलए का वोट बैंक उसी कांग्रेस एमएलए के दरवाजे पे दंगा कर रहा है और उसी कांग्रेसी के रिलेटिव के पोस्ट पे प्रोवोक होकर दंगा कर रहा है। और अभी भी कांग्रेसियों को नहीं दिख रहा है कि उनकी वजह से उस इलाके में दंगा हो गया, लेकिन बचाने में सब लगे हुए हैं, सब लगे हुए हैं। खैर, मैं ना उस पहले पोस्ट को जस्टिफाई करना हूँ जो उस मुसलमान ने किया मोदी और भारत माता के लिए, ना वो दूसरे पोस्ट को जस्टिफाई करना हूँ जो prophet Muhammad वाला था। मैं रिलीजियस वो देना ही नहीं चाहता। लेकिन जो अगर अगर कहीं से भी जांच अगर होनी चाहिए, मैं तो कह रहा हूँ उस पर जांच होनी चाहिए और ये निकल के आना चाहिए कि ये जो इसने किया है भारत माता और मोदी जी वाला, इसके लिए तो इसको पकड़ के ऐसी जगह डंडे मारने चाहिए, ऐसी सजा देनी चाहिए, उसके बाद देश से फेंक दो। और ऐसे लोगों की जितने पुश्ते होती ना, जितने रिलेटिव होते हैं, उनका वोटिंग राइट छीन लो। ये वोट देने लायक बनेंगे और इनकी पावर अगर नज़र आई, मैं गारंटी दे रहा हूँ, लिख के दे रहा हूँ, जीना मुश्किल हो जाएगा बाकियों का। इनके हाथ से वोटिंग राइट छीनना बहुत ज़रूरी है। इनके हाथ से का मतलब ये है कि जो दंगाई हैं, जो दंगे में लिप्त पाए जाते हैं, जो आगजनी करते हुए पाए जाते हैं, मैंने जो बोला है कोई मजहब नहीं बताया है। अब आप देख लीजिए कि कौन सबसे ज़्यादा दंगे करता है, कौन सबसे ज़्यादा पाया जाता है और किसके साथ क्या होना चाहिए। सब जनता के हाथ में कि कौन यहाँ रहेगा। और ऐसे लोगों को ये समाज एक्सेप्ट ना ही करे तो अच्छा है। जितनी जल्दी कोई नई पॉलिसी आए, पॉपुलेशन कंट्रोल आए, यूनिफॉर्म सिविल कोड आए, जैसे भी कंट्रोल इस पर करना ज़रूरी है। और एन आर सी सी ए लागू करो, इनकी हमें कोई ज़रूरत नहीं। इनकी मतलब मैं कैसे मान लूँ कि भारत के मुसलमान हैं जो दंगा कर रहे हैं? मैं तो मानता हूँ भारत के मुसलमान अच्छे हैं, ये भारत के मुसलमान नहीं हो सकते जो दंगा कर रहे हैं। इनको उठा के बाहर फेंको, मेरा ये कहना है। जो भारत का मुसलमान नहीं है उसको यहाँ रहने की कोई ज़रूरत नहीं, उठा के फेंको चाहे जिस रूल के तहत। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर, बेंगलोर तक जरूर शेयर करिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando.
Hindu भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।